NLUs में एडमिशन के लिए Spot Round एडमिशन प्रोसेस क्या होती है, कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं, हर NLUs में होती है कि कुछ लिमिटेड NLUs में होती है, और Spot Round के लिए अगर हम एडमिशन लेना चाहते हैं तो NLUs के कट ऑफ क्या होते हैं, वो सारी चीज़ें जानेंगे आज के हम इस वीडियो में। मेरा नाम Akansh Jain है, मैं HNLU Raipur से अलमनाई हूँ और CLAT Mentorship Program के थ्रू हम थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स को हेल्प कर रहे हैं CLAT क्लियर करने में, एलिट क्लियर करने में, M S C T SLAT LSAT जैसे एग्जाम क्लियर करने में। At the same time we guide for the whole counselling, vacancy, spot round for the all exams like M S C T, SLAT, CLAT, all exams, right. चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कभी भी अगर हम NLUs में एडमिशन लेना चाहते हैं, as we know CLAT exam हम देंगे, उसके बाद कंसोर्टियम हमें थ्रू फिफ्थ लिस्ट, पांच लिस्ट कंसोर्टियम रिलीज करता है और हमारे लिए NLUs अलॉट करता है। पांच लिस्ट के बाद कंसोर्टियम कहता है कि हम अब कोई भी सीट अलॉट नहीं करेंगे, अगर कोई भी वेकेंट सीट आती है तो इंडिविजुअल NLUs उसको फिल करेंगे। फिर NLUs vacant seats के एडमिशन्स कराते हैं, मोस्टली एडमिशन्स ऑनलाइन होते हैं। तो वो क्या करते हैं, कोई भी NLUs एग्जाम्पल लेते हैं, NLU Bhopal, उनके पास 10 वैकेंसीज आती हैं, तो उनके लिए वो एक गूगल फॉर्म निकालते हैं, वो बताएंगे कि हमारे पास 5 जनरल की सीट्स हैं, कुछ ओबीसी सीट्स हैं, कुछ एससी सीट्स हैं, कुछ डोमिसाइल सीट्स हैं, उन सब के लिए आप अप्लाई करते हो। जो बच्चे अप्लाई करते हैं उन्हीं बच्चों में से वो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड ऐसे करके मल्टीपल लिस्ट वैकेंसीज की निकालते हैं और बच्चों को कॉलेज अलॉट करते हैं। तो ये तो हो गई नॉर्मल वैकेंसी प्रोसेस। अब फिर से वैकेंसीज आएंगी, होता ये है अब NLU Bhopal में वैकेंसीज क्यों आ रही है, क्योंकि जोधपुर में वैकेंसीज आ रही हैं। तो जोधपुर में अगर 4 वैकेंसीज आई, NLU Bhopal का 4 बच्चा जाएगा तो 4 नई वैकेंसीज क्रिएट होंगी। अब NLU Bhopal में वैकेंसीज आएंगी तो HNLU का बच्चा यहाँ आएगा, RNLU का बच्चा यहाँ आएगा, RNLU vacancies आएंगी, NLU Orissa का बच्चा यहाँ आएगा, NLU Orissa की सीट्स खाली होंगी। तो ये सब प्रॉपर साइकिल। पूरे सिस्टम में किसी भी NLU में अगर 4 सीट वैकेंसी हुई हैं तो ये मान के चलिए कि उसके नीचे के सारे NLU में 4-4 वैकेंसीज कम से कम होंगी, क्योंकि वहाँ के बच्चे ऊपर के कॉलेज में शिफ्ट होते हैं फ्रॉम वैकेंसीज। यहाँ तक क्लियर है। अब ये राउंड चलते रहेंगे, एक पॉइंट आएगा जब कॉलेज आएगा कि हमने almost we tried level best to fill the vacancies, अभी भी हमारे पास हमने 4 5 6 ये 7 8 लिस्ट निकाल दी हैं। इवन DNLU Jodhpur ने इस बार 10 लिस्ट निकाली है। इन लिस्ट निकालने के बाद अब कॉलेज कहेगा कि ठीक है वी आर डन, अब जो सीट्स बची हुई हैं ये 5 सीट्स हमारे पास अवेलेबल है, लास्ट राउंड ऑफ एडमिशन है, 5 जनरल सीट हैं, 3 डोमिसाइल सीट्स हैं, 2 ओबीसी सीट्स हैं, 2 एससी एससी, उन सब के लिए वो Spot Round कंडक्ट कराएगा। Spot Round का मतलब है कॉलेज आपसे कहेगा ये रहा हमारा नोटिफिकेशन, मान लीजिए 11 अगस्त को एक नोटिफिकेशन निकालते हैं, वो कहते हैं कि 14 अगस्त या 15 अगस्त या 13 अगस्त तक, कई बार एक दिन का टाइम देते हैं, कई बार 2 दिन का, कई बार 5 दिन का। उन्होंने बोला कि 14 अगस्त को आप हमारे कॉलेज आइए, 11 ओ क्लॉक आइए, जो बच्चे 11 ओ क्लॉक तक आ जाएंगे उन बच्चों के हम एक मेरिट लिस्ट निकालेंगे, उस मेरिट लिस्ट में एक सिक्वेंस वाइज हम एडमिशन करेंगे। जो बच्चे टॉप पर रहेंगे, मान लो 5 बच्चे पहुंचे, मतलब पहुंच गए 20 बच्चे जनरल कैटेगरी के, लिस्ट बनाई, जो टॉप के 5 बच्चे होंगे उनको एडमिशन दे देंगे, बाकी बचे हुए जो बच्चे होंगे उनको वेटिंग में कर देंगे वो। तो अब आगे वो और कोई Spot Round नहीं कराएंगे, अब वो आगे कोई नया नोटिफिकेशन नहीं लाएंगे, तब तक नहीं लाएंगे जब तक वो बाकी जो वेटिंग में बच्चे हैं उनको सीट्स अलॉट ना कर दें।
क्लियर है? लास्ट ईयर का अगर हम ट्रेंड देखें तो हर साल Spot Round आते हैं, मेजोरिटी NLU Spot Round लाते हैं। 24 NLUs हैं तो कम से कम 10 से 12 NLUs के Spot Round आएंगे, इस चीज़ को आप मानकर चलो। जैसे वैकेंसीज आती है वैसे Spot Round आता है। मेनली कोई भी कॉलेज अपनी कॉलेज की सीट्स को खाली नहीं छोड़ता। तो खाली क्यों छोड़े, आपको सोचें उड़ीसा में मान लो 10 सीट हैं तो वो भी नहीं चाहते, हम भी नहीं चाहते कि सीट्स खाली हो जाए, वो एडमिशन बंद कर दें। We want कि आप तो मौका दो, हम अप्लाई करेंगे। समझ आया? अब जब आप Spot Round के लिए जाते हो एक चीज़ जरूर ध्यान रखिएगा, टाइम का बहुत ध्यान रखना। अगर उन्होंने इलेवन ओ क्लॉक तक पहुंचने के लिए कहा है तो अगर इलेवन ओ क्लॉक फाइव मिनट्स पे आप पहुंचते हो आपको अलाउ नहीं करेंगे। They very strict with this, है ना, पहली बात। दूसरी बात, क्या Spot Round अगर हो रहा है तो क्या स्टूडेंट का जाना जरूरी होता है कि पेरेंट्स भी जा सकते हैं? इसमें दो आंसर हैं। पहला, मेजोरिटी कॉलेजेस चाहते हैं कि बच्चा आए, पर कुछ कॉलेजेस कहते हैं कि हम parents we are okay with this, अगर पेरेंट्स भी आते हैं तब भी चल जाएगा। तो जब भी किसी भी कॉलेज का वैकेंसी Spot Round आए और आपको लगता है कि हाँ हमारा चांस बन सकता है, तो प्लीज़ उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड एक बार नोट कर लेना कि फैकल्टी से पूछ के कि बच्चे को भी जाना है कि सिर्फ पेरेंट्स से जाना चल जाएगा। अब सर Spot Round में क्या सभी कैटेगरी की सीट्स आती हैं? यस, कई बार से पीडब्ल्यूडी एक अभी नालसार में Spot Round हुआ था पीडब्ल्यूडी कैटेगरी का। इस बार हुआ ये है, अगर हम CLAT 2024 की बात करें, सिलवासा ने अपने Spot Round ऑलरेडी कंडक्ट करा लिया। उन्होंने कोई जनरल ऑनलाइन वैकेंसी कराई ही नहीं, सीधे Spot Round कराया, जो बच्चे गए थे उनके एक लिस्ट बना दिया। अभी तक 4 से 5 लिस्ट आ चुकी हैं। जिस दिन Spot Round कराया था उस दिन कट ऑफ 2400 था वेमेन कैटेगरी का और ई डब्ल्यू एस का 2800 था। एग्जाम्पल अभी दूँ, अभी जो लास्ट लिस्ट आई है उसमें वेमेन के एडमिशन 4400 तक हो गए हैं, ई डब्ल्यू एस के एडमिशन 9700 रैंक तक हो गए। लास्ट ईयर सिलवासा में 13000 रैंक तक Spot Round से एडमिशन हुए थे। अगर हम Spot Round की कट ऑफ्स की बात करें तो NLUs के जो कट ऑफ होते हैं वो हमेशा, मान लीजिए G N L U, N I Bhopal, ये 500 550 के रेंज तक जाते हैं, है ना। अगर हम उसकी बात करें NLUD जोधपुर की, तो 400 से 450 तक Spot Round जाते हैं। N L I Bhopal as we discuss. H N L U का Spot Round, क्योंकि Spot Round लास्ट ईयर हुआ नहीं था, नॉर्मली ही 1300 रैंक तक एडमिशन हो जाते हैं N L U H N Raipur में। NLU का Spot Round अगर होता है तो 1200 से 1400 रैंक तक एडमिशन हो सकते हैं। उड़ीसा का अगर Spot Round होता है तो नॉर्मली 1600 रैंक चला जाता है, Spot Round में तो 1700 1800 तक भी चांस बन सकते हैं। तो ऐसे करते करते हर NLU कराता है अपने Spot Round. लास्ट ईयर नुशा रांची का Spot Round हुआ था, कट ऑफ गया था 8400 रैंक। सिलवासा का कट ऑफ गया था 13000 रैंक। औरंगाबाद का एडमिशन गया था साढ़े ग्यारह हज़ार, इलेवन थाउजेंड समथिंग रैंक। अगर हम हिमाचल की बात करें 8000 रैंक तक, DSNLU की बात करें 6000 रैंक तक, असम की बात करें 5000 रैंक तक, पटना की बात करें 2300 रैंक तक, नुआल्स कोची 1800 रैंक तक। तो ऐसे रैंक वाइज हमारे कट ऑफ्स हैं जो हमारे Spot Round में जाते हैं। सोनीपत का लास्ट Spot Round हुआ था 4400 rank, 4450 something spot round गया था। ये जो भी मैं कट ऑफ्स बता रहा हूँ ये आपको नीचे शो भी हो रहे होंगे, या तो आप टेलीग्राम ग्रुप है, व्हाट्सएप ग्रुप है CMP के, वहाँ पर भी सारे अपडेट्स आएंगे। एक सजेशन यहाँ पे है, अगर आप किसी भी कॉलेज को वैकेंसी से या Spot Round से टारगेट कर रहे हैं, CLAT 24 आपने लिखा है, नीचे दो लिंक दिए हुए हैं, एक CMP का एक CLAT Counselling ग्रुप है, एक टेलीग्राम ग्रुप है। इन दो ही ग्रुप पे सारे अपडेट्स आते हैं कट ऑप्शन ऑल के, इन दो ग्रुप्स का आप ज्वाइन कर लीजिएगा। तीसरा, आपकी जो भी CLAT Rank है, आप जिस भी कॉलेज में हो, NLUs में हो, प्राइवेट में हो, गवर्नमेंट में हो, CUT कॉलेज में हो, IPU कॉलेज में हो, MSCT कॉलेज में हो, NIMS कॉलेज में हो, किसी भी कॉलेज में हो, कि सर एक तो अपना करेंट कॉलेज का नाम भेज दीजिए कि मैं करेंटली इस कॉलेज में हूँ और अपनी CLAT Rank भेज दीजिए। ये दो काम आपको जरूर करने हैं। मेक श्योर आप इस वीडियो को पॉज करके अभी आप मुझे भेजें, डू नॉट फॉरगेट दिस. आप मुझे भेजेंगे, आई टेल कि पहला तो जो कॉलेज आपको है एल सी के, ठीक है, इस कॉलेज से कुछ बेटर आपको Spot Round में मिल सकता है, कोई भी NLU या कुछ भी will be suggesting you. और कई बार अभी वैकेंसीज निरमा की भी आ रही हैं, NIMS की भी आ रही हैं, विट्स की भी आ रही हैं, तो वो वाला एक एडमिशन भी चल रहा है। MSCT के भी, भी इंस्टीट्यूशन राउंड होंगे, IPU का भी स्लाइडिंग Spot Round चल रहा है, तो I can guide you to choose a right college. तो मेक श्योर आप करें और मुझे रैंक भेजिए। और जब आपने कॉलेज आप लिख के भेजोगे, बिकॉज एज वी नो हम आपको CLAT के लिए गाइड करते हैं, हम आपको लॉ स्कूल के लिए भी गाइड करते हैं। बिकॉज वी से कि अगर कोई बच्चा हमारे पास CLAT की तैयारी के लिए आ रहा है, will guide him for CLAT, AILET and all. उसी बच्चे को हम अदर लॉ एंट्रेंसेस के लिए गाइड करेंगे, उसी बच्चे को हम काउंसलिंग के लिए, स्पॉट और इन सब के लिए गाइड करेंगे, और उसी बच्चे को नॉट लीव हिम। हम जब कॉलेज आएगा, जो डिफिकल्टीज हमने यहाँ फेस करी काउंसलिंग एंड ऑल में, वो हो सकता है डिफिकल्टी आपका एग्जाम और कॉलेज में भी हो, तो कॉलेज के लिए भी हम गाइड करते हैं। तो जब आप मुझे व्हाट्सएप करोगे, जो भी कॉलेज आपका फाइनल है, नहीं है फाइनल वो भी बता दो, फाइनल कॉलेज का नाम एक बार भेज दीजिए। I will save a number, you can save my number as well, जिससे हम आपको आगे एक साल जो फर्स्ट ईयर है, जो बहुत सारे बच्चों के लिए डिफिकल्ट होने वाला है, हम उस फर्स्ट ईयर के लिए भी आपको गाइड कर देंगे। चलिए वापस आते हैं वीडियो पे। कट ऑफ हमने आपको बता दिए, अब कुछ चीज़ें आप ध्यान रखना। Spot Round कब तक चल सकते हैं? Spot Round मिली अगस्त सितंबर, ये दो मंथ हैं। लास्ट ईयर रिमेंबर एट्थ ऑफ सितंबर को हुआ था नुसरत रांची का Spot Round. अभी इस बार जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, NLUs में नोआल्स कोची अपने Spot Round करा चुका है, NLU सोनीपत अपने Spot Round करा चुका है, GNLU सिलवासा अपना Spot Round करा चुका है, NLI भोपाल अपना Spot Round करा चुका है, NLI भोपाल तो दो Spot Round करा चुका है। सेकेंड Spot Round जो हुआ था, एक में कट ऑफ गया है, दो बच्चों की सीट थी जनरल कैटेगरी की, एक गया 483 रैंक, दूसरा गया 502, ये कट ऑफ गया हुआ है। तो ये हमारे कट ऑफ हो गए जो अभी कॉलेज करा चुका है। अब आगे और कौन करा सकते हैं, बहुत सारे tier 1 college, tier 2 college और टीयर 3 कॉलेजेस आगे Spot Round कराएंगे। तो इस चीज़ का ध्यान रखना। एक चीज़ का ध्यान रखना, जो करेंट कॉलेज आपका है उसकी रिफंड पॉलिसी आप देख कर रखो, क्योंकि अगर रिफंड पॉलिसी आप देख कर नहीं रखोगे तो वो आपको प्रॉब्लम करेगा आपको, क्योंकि फीस आपकी कट जाएगी। दूसरा, जब हम आगे कह रहे हैं कि भैया आप Spot Round बस ऑप्शन है, नहीं, अभी तीन ऑप्शन है आपके पास। आगे Spot Round से आप NLUs में एडमिशन ले सकते हो, नॉर्मल वैकेंसीज आ सकती हैं कॉलेज की, अभी भी वैकेंसीज आ रही हैं, उसमें आप स्पॉट एडमिशन ले सकते हो, तमिलनाडु के आई थी लास्ट अभी। तीसरा, हर NLU के अंदर NRI स्पॉन्सर्ड की सीट्स होती हैं, तो NRI स्पॉन्सर्ड की सीट्स दो तरीके से भरे जाएंगे। अब कई कॉलेजेस क्या कर रहे हैं, NRI स्पॉन्सर्ड की मान लो 10 सीट उनके पास थी, उन्होंने उन 10 सीटों को जनरल कैटेगरी के लिए ओपन कर दिया है, मतलब they are the general seats now. Fees वो NRI स्पॉन्सर्ड वाले लेंगे but they are general seats now, पहली बात। दूसरी बात, जैसे नॉर्मल सीट्स को फिल करने के लिए Spot Round हो रहा है, NRI स्पॉन्सर्ड की सीट्स को फिल करने के लिए भी Spot Round होगा। और जब NRI स्पॉन्सर्ड की सीट्स को फिल करने के लिए Spot Round होता है, उस केस में अभी मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, कुछ कॉलेज कहते हैं कि सिर्फ वही बच्चे अप्लाई कर सकते हैं जिन्होंने CLAT फॉर्म में NRI स्पॉन्सर्ड मार्क करा था। <clears throat> दूसरा कॉलेज कहते हैं क्योंकि Spot Round है, उन्हें कॉलेज भरना है किसी भी हाल में, तो कहते हैं कि ठीक है <clears throat> Spot Round NRI स्पॉन्सर्ड का हम कर रहे हैं, पर वो बच्चे भी आ सकते हैं जिन्होंने CLAT फॉर्म में NRI स्पॉन्सर्ड मार्क नहीं करा था। आपको एग्जाम्पल देता हूँ। पहला एग्जाम्पल जहाँ पे जनरल NRI स्पॉन्सर सीट्स को जनरल में कन्वर्ट करा है वो है DSNLU। एक इसी वीक में 5 तारीख को नोटिफिकेशन आता है, 5 अगस्त को DSNLU का। 8 अगस्त उन्होंने लास्ट डेट रखी थी अप्लाई करने की, 9 तारीख को लिस्ट आ जाती है। उन्होंने क्या किया, नॉर्मल जो जनरल कैटेगरी की सीट, NRI स्पॉन्सर्ड की सीट थी, जहां वो 4,30,000 रुपीज़ बच्चों से चार्ज कर रहे थे 1 ईयर, उन्होंने उसको कहा ये 10 सीटें हम जनरल कैटेगरी में कन्वर्ट कर रहे हैं। उन्होंने एप्लीकेशन मंगाई, फॉर्म की फीस थी 5,000 रुपीज़ और उन्होंने लिस्ट निकाली जो सिलेक्टेड बच्चे थी। कट ऑफ गया है 9111, 9111 हमारे बैच के बच्चा है। उसके बाद मेहुल एंड काफ़ी सारे बच्चे हैं, वो सारे हमारे बैच के हैं। तो जो 10 बच्चों के एडमिशन हुए, 8 बच्चे तो हमारे बैच के हैं, बिकॉज हमने उनको अपडेट कर दिया था इमीडिएटली कि ये सीट्स हैं, कोई रिक्वायरमेंट नहीं हो, कट ऑफ कम जाएगा। नॉर्मली जनरल कैटेगरी में BLLB का कट ऑफ कितना गया है DSNLU के लिए, 3000 समथिंग। NI स्पॉन्सर्ड से जो जनरल सीट्स कन्वर्ट कर दी उसमें क्या 9100। कोई बच्चे जो IPO के लोअर कॉलेज में है या सिम्बायोसिस नोएडा में कहीं भी है प्राइवेट कॉलेजेस में, शिफ्ट हुई है ना DSNLU में। अब कई सारे बच्चों ने चांस मिस कर दिया। और मैं आपको एक बताता हूँ, यहाँ पे एक लिस्ट शो हो रही होगी DSNLU की, 9100 कट ऑफ अभी गया है। मेरा एक्सपेक्टेशन है 24,000 तक एडमिशन होंगे। भैया 24,000 हो सकता है 41,000 तक भी हो जाए, क्योंकि आप उस लिस्ट को देखोगे ना, कुछ बच्चों को उन्होंने एडमिशन दिए हैं, बाकी बच्चे वेटिंग में हैं। पास्ट 2 ईयर्स में एक बार 44,000 रैंक तक और एक बार 24,000 रैंक तक एडमिशन हो चुके हैं DSNLU में। तो आप ऐसे नोटिफिकेशन मिस मत करिएगा। तो आप भी एक लिस्ट को देखो जो वेटिंग में है, तो उन वेटिंग वाले बच्चों को बुलाया जाएगा। भैया मेरी तो 6700 थी, मैं तो कुछ मिला ही नहीं, मैं तो बिना NLU के बैठा हूँ। ये गलती आपकी, आपको DSNLU अप्लाई करना चाहिए था। ये जो वैकेंसीज, ये सी वैकेंसीज एंड ऑल एक दिन के लिए आती है, 5 तारीख को आई, आपको अप्लाई करना था, 2 दिन में नहीं करा, ही लो द सीट. और जब उन्हें इतना फास्ट होता है, I tell you, 9 को उनकी लिस्ट आती है मॉर्निंग में 10 ओ क्लॉक, और 9th को ही कह रहे हैं 4 ओ क्लॉक तक हमारी फीस पे कर दो, नहीं फीस पे करोगे किसी और को दे देंगे।
अब कॉलेजेस बड़े हड़बड़ी में हैं, तो आगे का जो एक महीना है टिल सितंबर टेंथ और फिफ्टीन, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. इसमें आप कोई भी वैकेंसी का नोटिफिकेशन, कोई भी स्पॉट राउंड का नोटिफिकेशन मिस मत करना। अब इसमें हम गाइड भी करते हैं, we guide for spot round, we guide for vacancies, we guide for college selection. काफ़ी सारे बच्चे हैं जो कॉलेज ले चुके हैं, जो कॉलेज चेंज करना चाहते हैं या NLU के स्पॉट राउंड में टारगेट करना चाहते हैं। ऑलरेडी मेजोरिटी ऑफ यू जो इस वीडियो को देख रहे हैं, आप हमारे CMP के वैकेंसी वाले पेड बैच में हैं। It's a thousand rupees paid batch where we guide you exactly how to select a college. आपसे कोई वैकेंसी नोटिफिकेशन मिस नहीं होगा। सारा जैसे फिफ्थ को नोटिफिकेशन आया था डीएसएनएलयू का, we updated her notification. L I Bhopal का स्पॉट राउंड हुआ, नहीं सोनीपत का हुआ। आप क्योंकि पीक टाइम है और इट्स नॉट जस्ट अबाउट कि बैच में आप हैं तो नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे, एंड गेट आइडिया कि आपको जाना है कि नहीं जाना। I will be guiding, I will be your personal mentor till the time you finalize a college. एक महीने लगे, दो महीने लगे, I will be there to guide you. If you want to join the paid batch, just drop a text. Even if you are parents और if you student just want to have a consultation कि सर ये कॉलेज में जा रहा हूँ, लूँ ना लूँ, मैं दो कॉलेज में कंफ्यूज हूँ, you can join the paid batch and we can have a call accordingly. ठीक है, अब अब कुछ और क्वेरी है आपकी, आप मुझे व्हाट्सएप पे टेक्स्ट कर सकते हैं। कुछ क्वेरीज मेरे पास आई हैं, उन्हें मैं आंसर कर देता हूँ। मेरे पास निरमा यूनिवर्सिटी का ऑप्शन आया है और मैं जिंदल में कहाँ जाऊँ, जिंदल यूनिवर्सिटी आइए। सर मैं NLU औरंगाबाद में हूँ और यूएसएलएस है, बच्चे यूएसएलएस जाते हैं। सर निरमा और औरंगाबाद में NLU का टैग चाहिए तो औरंगाबाद, नहीं तो बच्चे निरमा जाते हैं। सर एनआईएस मुंबई और निरमा में निरमा जाते हैं बच्चे। एनआईएस मुंबई और एसएलएस नोएडा में एसएस नोएडा जाते हैं बच्चे। एच वन शिमला और विप्स में एच वन शिमला जाते हैं बच्चे। आर आर यू राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी और विप्स में आपको विप्स जाना चाहिए। सर मुझे डी एस एन एल यू मिल रहा है और करेंटली मैं निरमा में हूँ, डी एस एन एल यू चाहिए। सर मुझे नूशा रांची मिल गया है और मुझे वैकेंसीज में NLU उड़ीसा, कोई डाउट ही नहीं है गाइस, NLU उड़ीसा। आ, मेरे आप पुराने कुछ वीडियोस देखोगे, देखिएगा, चीज़ें वही होती हैं जो पुराना डाटा कहता है। डाटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मैंने पुराना जब दिसंबर में वीडियो बनाया था, मैंने उसमें कहा था NLU Orissa last year 1620 rank तक एडमिशन्स हुए हैं, इस बार भी होंगे। उसका कमेंट सेक्शन देखो, भैया नहीं होंगे, कट ऑफ थाउजेंड जा रहा है, इलेवन हंड्रेड जा रहा है। मैंने सुबह कहा था जाएगा, एक लिस्ट, दो लिस्ट, तीन लिस्ट, चार लिस्ट, नीचे लिस्ट आ चुकी है, यहाँ पे शो भी हो रहा होगा, मेरे पास मोबाइल पर भी है, यहाँ पे मैं टीम से बोल दूंगा। फिफ्टीन हंड्रेड ट्वेंटी तक जा चुका है, आप आगे दो लिस्ट का वेट करिए, सिक्सटीन हंड्रेड से नीचे भी जा सकते हैं। <clears throat> अब इससे एक चीज़ क्या हुई, सीनू पटना, न्यूशल रांची, डी एस एन यू, ये तीन कॉलेज के बच्चे कम से कम बारह बच्चे शिफ्ट हो रहे हैं आपके NLU उड़ीसा में, तो इन कॉलेज में पॉसिबल है वैकेंसी जाना और आएंगे ही, समझ आ गया। तो this is how it works. चलो इसके बाद एक क्वेरी है, मुझे पटना मिल रहा है और नागपुर मिल रहा है, पटना लेना चाहिए। मुझे NLU मुंबई मिल रहा है और मुझे लखनऊ मिल रहा है, बच्चे मुंबई जाते हैं। पटियाला मुंबई में मुंबई जाना चाहिए। उड़ीसा मिल रहा है, पटियाला जा रहे हैं, बच्चे उड़ीसा जाते हैं, ठीक है। इसके बाद एक क्वेरी है, मुझे एनएलआई भोपाल जाना चाहिए, जीएनयू जाना चाहिए, बच्चे जीएनयू प्रेफर करते हैं। मैं एनजीएस कोलकाता जाऊं या जोधपुर जाऊं, दोनों कॉलेज अब एक पार आ चुके हैं। लास्ट ईयर अगर ट्रेन था कि बच्चे एनजीएस जाते थे, अब एक कॉल है, बहुत सारे बच्चे जोधपुर भी प्रेफर कर रहे हैं। दोनों कॉलेज के बच्चों से बात करके आप क्लियर कर सकते हैं। Sir I am a CLAT twenty five aspirant, क्या मैं एलिट एलिट लिखूँ? हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको एलिट भी देना चाहिए, गलती मत करिए। सर एम एस सी टी का जो इंस्टीट्यूशन राउंड है, देखिए एम एस सी टी का जो इंस्टीट्यूशन राउंड है उसमें आपको करेंट जो सेकंड जो कॉलेज मिला था सेकंड लिस्ट में, वो आपको अलॉट लीव करना पड़ेगा, तभी आप जा पाओगे। तो एम एस सी टी के जैसे NLUs के, IPU के, MSCT के, सिम्बोसिस, हर कॉलेज 140 प्लस कॉलेजेस की सेपरेट व्हाट्सएप ग्रुप्स बने हुए हैं। जो भी कॉलेज आपको मिला है एक बार मुझे व्हाट्सएप बताइए, मैं आपको उन ग्रुप्स पे ऐड कर दूंगा। तो ये था आज का वीडियो। अगर आप कहीं कुछ और क्वेरीज हैं, मुझे Whatsapp Number आपका दिख रहा होगा 9340280533, उस पर आप टेक्स्ट कर दीजिए। आप कभी भी मॉर्निंग टेन ओ क्लॉक से लेके रात के टेन ओ क्लॉक तक उस पर कॉल भी कर सकते हैं। अगर कॉल मिस हो जाता है कॉल ही बैक, नहीं तो मैं व्हाट्सएप पे आपसे बात कर लूँगा। दूसरा, जो भी कॉलेज आपको मिला है उसे आप टेक्स्ट कर दीजिए। और अगर मेरा गाइडेंस चाहते हैं, चाहे वो वैकेंसीज में हो, Spot Round में हो, थाउजेंड रुपीज़ का बैच आप ले सकते हैं। आप CLAT 25 की तैयारी कर रहे हो, एल 25 की तैयारी कर रहे हो, उसके लिए भी हम गाइड करते हैं। सेम थाउजेंड रुपीज़ बैचेस दें, you can text me in WhatsApp, we can discuss further. And नीचे मैं CLAT 25 के ग्रुप के लिंक भी दे दे रहा हूँ। कई सारे बच्चे हैं जो कॉलेज के साथ CLAT लिखना प्रेफर करते हैं या तो ड्रॉप लेके CLAT लिखना प्रेफर करते हैं, तो आप नीचे वाले ग्रुप से उन लिंक्स को ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much, bye bye, take care. Akansh Jain signing off. आपके टेक्स्ट का मैं वेट करूंगा, या तो आप मुझे अपनी रैंक भेजिए या जो कॉलेज अलॉट हुआ है भेजिए। Will be happy to guide you further. Thank you so much, bye bye, take care.